कर्नाटक विधानसभा चुनाव में BJP को करारी हार मिली। चुनाव परिणाम आए हुए तीन महीने से ज्यादा वक्त हो चुका है। Congress की सरकार काम कर रही है, लेकिन BJP को अभी भी हार हजम नहीं हो रही है। ऑपरेशन लोटस अब काम करता नहीं दिख रहा है। ऐसे में BJP नेता Supreme Court पहुंच गए हैं, लेकिन Supreme Court ने भी उन्हें जमकर फटकार लगा दी है। तो किस तरह से यहाँ पर BJP की किरकिरी हो रही है, यह हम आपको बताएंगे। Congress को कानूनी तौर पर फंसाने की साजिशें की जा रही हैं। ऐसे ही एक मामले में BJP के दो नेता संविधान के आर्टिकल बत्तीस का हवाला देकर CJI DY Chandrachud के पास पहुंच गए। BJP ने गौतम गौड़ा और प्रसाद के आर को, जो कर्नाटक विधानसभा चुनाव में BJP के टिकट पर लड़े थे और हार गए थे, उन्होंने Supreme Court में CJI DY Chandrachud की बेंच के सामने कहा कि Congress ने गिफ्ट कार्ड बांटकर वोटरों को प्रभावित किया। Congress के नेताओं ने कम से कम बयालीस विधानसभा क्षेत्रों में इस तरीके के गिफ्ट कार्ड बांटे और वोट जुटाए। वोटरों को प्लास्टिक कार्ड दिए गए। वोटरों को कहा गया कि अगर Congress नेता को जीत मिलती है तो वो कार्ड के जरिए पैसे जुटा सकते हैं। सीजेआई ने रिट को देखने के बाद दोनों को कहा कि वो कर्नाटक हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करें, हम इसमें दखलंदाजी नहीं करना चाहते हैं। चुनाव से जुड़ी याचिकाओं पर हाईकोर्ट बेहतर तरीके से सुनवाई कर सकता है। अच्छा होगा कि दोनों पीआईएल लेकर कर्नाटक हाईकोर्ट के पास जाएं और उसको सारा मामला बताएं। लेकिन BJP नेताओं का कहना था कि इस मामले में Supreme Court ही सुनवाई की सही जगह है। सीजेआई ने उनको फिर से समझाया कि Supreme Court को ऐसे झमेलों में मत फंसाइए, आप हाईकोर्ट के पास अपनी शिकायत रखिए। लेकिन जब BJP के नेता अड़ गए तो CJI DY Chandrachud का पारा चढ़ गया। नाराज सीजेआई ने कहा कि क्या आप हमसे उम्मीद कर रहे हैं कि हम धरातल पर जाकर सारे मामले की जांच करें? कानून में कई सारे प्रावधान और भी हैं जिनको वो इस्तेमाल कर सकते हैं। हर मामले में Supreme Court को मत डालिए। उसके बाद Supreme Court ने पीआईएल खारिज कर दी। लेकिन लगता नहीं है कि BJP नेताओं पर Supreme Court की फटकार का कोई असर पड़ता दिख रहा है, क्योंकि अब BJP नेताओं ने तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि के सनातन धर्म पर दिए बयान को लेकर याचिका लगा दी है।